मेरी तीन चुनोतियां हैं कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के पूरे इकोसिस्टिम को पहली चुनोती कॉंग्रेस और उनके चट्टे बट्टे देश को लिखित में गारंटी दें कि वो सम्विधान बदलकर धर्म के आधार पर मुसल्मानों को आरक्षन नहीं देंगी देश को बाटने का काम नहीं करेगी मेरी दूसरी चुनोति हैं कॉंग्रेस देश को लिखित में दे कि वो एस्टी एस्टी ओबिसी को मिलने वाले आरक्षन में सैंद मारी नहीं करेगी उनका अधिकार नहीं छिनेगी दाकान नहीं डालेगी मेरी तीसरी चुनोति है कॉंग्रेस देश को लिखित में गारंटी दे कि जिन जिन राज्यों में कॉंग्रेस की और उसके साथियों की सरकार है वो कभी भी वोट बैंक की गंदी राज्यों की नहीं करेंगे वो बैक डूर से ओबिसी का कोटा काट कर मुसल्मानों को आरक्षन नहीं देंगी ये मेरी तीन चुनोतिया है साजादे हिम्मत होता जाओ सम्विधान को माथे पर लेकर के नाचने से बात नहीं बनती है सम्विधान के लिए जीना सम्विधान के लिए मरना ये सिखना है तुम मोदी के पाथ आओ मैं जानता हूँ कॉंग्रेस मेरी ये चुनोति नहीं स्विकार करेगी क्योंकि इसकी नियत में खोट है